Hello beautiful souls, welcome back on my channel. Dear, आज मैं लेकर आई हूँ सभी के लिए CANDLE WAX READING। इस रीडिंग का टॉपिक रखा है मैंने, आपकी लव लाइफ में नेक्स्ट क्या होने वाला है, आपकी लव लाइफ में आगे कौन सा पड़ाव आने वाला है, क्या होगा। आपकी लव लाइफ हो या आपकी मैरिड लाइफ हो या आपका किसी के साथ नया कनेक्शन हो, आप जिस भी रिश्ते में होंगे ये रीडिंग आपसे रेजोनेट करेगी। और रीडिंग जनरल है, टाइमलेस है और जेंडर फ्री है। ओपन माइंड होकर रीडिंग को देखना है। रीडिंग शुरू करने से पहले गॉड से प्रे करेंगे और विजुलाइज करेंगे अपने पार्टनर को और विजुलाइज करेंगे अपने फ्यूचर में क्या होने वाला है उस थिंग को। अपने पार्टनर को विजुलाइज करिएगा और अपने फ्यूचर को विजुलाइज करिएगा। तो पहले हम पानी भरेंगे। ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। सभी लोग खुश रहें, सभी लोग प्रसन्न रहें और इस धरती पर जितने भी प्राणी हैं सभी प्रसन्नता के साथ अपना जीवन यापन करें। Thank you God, thank you angels, thank you God, thank you angels, thank you so much universe. Guide करें मुझे आज के लिए क्या मैसेज है आज हमारे व्यूअर्स के लव लाइफ में आगे क्या होने वाला है। गाइड करें universe. Thank you, thank you so much.
गाइस, यहाँ पर सबसे पहला मैसेज आ रहा है कि आपकी लव लाइफ में आगे एक ऐसी सिचुएशन होने वाली है जिसमें आपका और आपके पार्टनर का सडन से आमना सामना हो सकता है। जो लोग अभी नो कांटेक्ट सिचुएशन में हैं, जिनका उनके पार्टनर के साथ अभी कोई कांटेक्ट नहीं है, किसी तरह से कोई बात नहीं हो रही है, मैसेज भी नहीं हो रहे हैं, उनके लिए ये सबसे पहला मुझे मैसेज मिल रहा है कि आप लोगों का सडन से कहीं आमना सामना हो सकता है, कहीं मार्केट में, कहीं रास्ते पर आते जाते, किसी टेंपल में या किसी वेडिंग या बर्थडे पार्टी में आप दोनों का आमना सामना हो सकता है। आपके पार्टनर को इस बात का बिल्कुल भी एहसास नहीं होगा कि आप सडन से उनके सामने पहुंच जाओगी, या आपको भी इस बात का एहसास नहीं होगा कि वो सडन से आपको दिख जाएंगे। आपको देखकर इस पर्सन को आपसे फिर से बात करने का मन करेगा। ये पर्सन किसी न किसी तरीके से आपको अप्रोच करने की कोशिश करेंगे। हो सकता है कि इस पर्सन के कुछ फैमिली मेम्बर्स इसके साथ में हों या इसके कुछ जानने वाले इसके साथ में हों। ये जो आप दोनों की सडन से मुलाकात होगी, ये आपकी लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट लेकर आने वाली है। और ये टर्निंग पॉइंट उन लोगों के लिए है जो सचमुच में अपने पास्ट पर्सन को अपनी लाइफ में वापस चाहते हैं। उनके लिए ये टर्निंग पॉइंट साबित होगा।
आपको देखकर इस पर्सन से रहा नहीं जाएगा। ये बेशक उस वक्त आपसे कुछ ना कहें, लेकिन अगले कुछ दिनों तक आप इसके माइंड में चलने वाले हो। इस पर्सन के दिमाग में आप दिन रात घूमने वाले हो अगले कुछ दिनों तक। ये आपको भूल नहीं पाएंगे, ये आपको कोशिश करेंगे अपने आप को बिज़ी रखने की, लेकिन ये नहीं भूल पाएंगे आपको। ये फाइनली आपको मैसेज टाइप करते हुए दिख रहे हैं। ये पर्सन बार-बार मैसेजेस को टाइप करेंगे, बार-बार उसको डिलीट करेंगे। जब भी ये मैसेजेस टाइप करेंगे इनको वो सारी चीज़ें सडन से याद आएंगी। इनका आपको घोस्ट करना, आपको डिटैचमेंट में छोड़ के जाना, आपको अपने आप से दूर करना, आपका मैसेज रिप्लाई ना करना, मैसेज अनसीन करना, ऑनलाइन होते हुए भी आपको इग्नोर करना याद आएंगी और इस वजह से ये पर्सन अपने आप में शर्मिंदगी महसूस करेंगे। इनको इस बात का एहसास है कि इन्होंने ठीक नहीं किया है, इस वजह से इनको ये एहसास होगा कि इन्होंने आपके साथ जस्टिस नहीं किया और इनको अब अधिकार नहीं है कि ये वापस से आपकी ज़िंदगी में आकर जो एक रिदम में आप अपने आप को लेकर आई हो उसमें ये खलल डालें। हमारे व्यूअर्स जो अपने आप पर फोकस कर रहे हैं, अपनी जॉब पर, अपने पर्सनालिटी को ग्रूम कर रहे हैं, अपनी पर्सनालिटी को निखार रहे हैं, उन लोगों की लाइफ में इस व्यक्ति का आना सडन से थोड़ा सा टेंशन वाला हो सकता है। आप भी इस पर्सन के बारे में काफ़ी कुछ थिंकिंग करेंगे या करती हुई दिख रही हैं मुझे। इस पर्सन को अपने करे हुए का रिग्रेट है, पछतावा है।
लेकिन ये शर्मिंदगी की वजह से आपसे कुछ कह नहीं पा रहे हैं और ये फ्यूचर में भी मैसेज लिख लिख कर डिलीट करते रहेंगे। हो सकता है कि सिर्फ हाय हेलो करने के बाद आगे कुछ और टाइप करने की इनकी हिम्मत ना पड़े या फिर आगे आपको मैसेज सेंड करने की इनकी हिम्मत ना पड़े। कुछ के साथ यहाँ पर मुझे मदर इश्यूज़ भी दिख रहे हैं। मे बी इस पर्सन की मदर आपको लाइक नहीं करती हैं या आपसे बात करना, मिलना जुलना इनको पसंद नहीं है। इनकी मदर कुछ पुराने ख्यालात की हो सकती हैं, उनका बनी बनाई रीति रिवाज को मानने में बहुत ज़्यादा बिलीव हो सकता है। जो समाज ने बनाए हुए दायरे हैं वो सिर्फ उनमें चलना पसंद करती हैं और इस वजह से वो टाइम टू टाइम इस पर्सन को पुश करती रहती हैं आपसे दूर रहने के लिए। और एक बड़ा कारण आप दोनों के बीच में दूरी का उनकी फैमिली भी रही है। कुछ व्यूअर्स के लिए मुझे ये मैसेज मिल रहा है कि आपके पर्सन की फैमिली ने आपसे दूर रहने के लिए आपके पर्सन पर कुछ टोने टोटके करवाए हैं और वो शायद अभी भी कुछ ऐसे रिचुअल्स करा रही हैं कि ये पर्सन आपसे दूर रह सके, क्योंकि जितना आप दोनों के बीच में डिस्टेंस बढ़ता जाएगा, धीरे-धीरे आप दोनों एक दूसरे को भूल जाओगे, तो वो अपने काम में सफल हो जाएंगी। लेकिन जो अचानक से अनएक्सपेक्टेड आप लोगों की मीटिंग होगी, अचानक से आप लोग मिलेंगे, इसके बाद चीज़ें बहुत कुछ चेंज हो जाएंगी। ये पर्सन चाह कर भी खुद को आपसे दूर नहीं रख पाएंगे। एक दो बार वो हाय हेलो के बाद अपना अपॉलोजी मैसेज आपको ज़रूर सेंड करेंगे।
अगर आप दोनों में पहले जैसी फ्रेंडशिप नहीं हो सकती है तो वो एक नॉर्मल फ्रेंड की तरह से आपके साथ आपकी लाइफ में रहना चाहेंगे, क्योंकि इस पर्सन की जो फ्यूचर स्ट्रेटजी मुझे दिख रही है वो ये दिख रही है कि ये एक एक स्टेप आगे बढ़कर आपकी तरफ आएंगे। इस बार ये कुछ अलग सोच रहे हैं, कुछ स्ट्रेटजीज इनके मन में चल रही हैं, लेकिन यूनिवर्स उन चीज़ों को अभी मुझे रिवील नहीं करा रही है। जब वक्त आएगा उस वक्त यूनिवर्स मुझे मैसेजेस देगी और मैं आप लोगों तक कन्वे करूँगी। आपके भविष्य में जो होगा उसका डिटेलिंग। ये है आपके रिश्ते की भविष्यवाणी, आपके रिश्ते में क्या होगा फ्यूचर में, वो डिटेलिंग। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को इससे रिलीफ मिला हो, आप लोगों को एक पीसफुल मैसेज मिला हो। अब हम कुछ मैसेजेस उनकी ओर से देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ आपके पर्सन की तरफ से मैसेजेस रखे हुए हैं, कुछ जनरल मैसेजेस हैं, तो देख लेते हैं कि आपको कहाँ से क्या यूनिवर्स बताना चाहती है। गाइड करें। दो मैसेजेस यहाँ से ले लेती हूँ, यहाँ से देखते हैं क्या है आपके लिए। Thank you universe. Guys, इतने सारे मैसेजेस अचानक से जंप आउट होकर नीचे गिरे हुए थे, मैंने उन निकाल लिए हैं सभी। अब देखते हैं कि आपके लिए यहाँ से क्या-क्या आता है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ से, सबसे पहला मैसेज है ये यूनिवर्स की ओर से है। उम्मीद खुद से कीजिए, दूसरों से नहीं।
Second message from universe, pray कीजिए, जो आपका है चल कर आएगा। Thank you universe, thank you so much. Message आपके पार्टनर की ओर से है। यस I am possessive, ये आपको लेकर बहुत ज़्यादा पजेसिव हैं। सेकंड, तुम बहुत खूबसूरत हो, ये उनकी ओर से सेकंड मैसेज है। समथिंग बिहाइंड द कर्टन, देखिए जैसा कि रीडिंग में भी निकल कर आया था कि ये पर्सन कुछ फ्यूचर स्ट्रेटजीज बना रहे हैं जो कि अभी यूनिवर्स ने भी मुझे नहीं बताई है। तो देखिएगा कि फ्यूचर में आपके लिए कुछ स्पेशल निकल कर आएगा, कुछ खास होगा आप सभी के लिए। Please come back, I am sorry, ये पर्सन आपसे सॉरी बोल रहे हैं और आपको वापस आने के लिए कह रहे हैं। यहाँ पर नंबर चार है, यहाँ पर नंबर वन है, फोर्टी वन या फोर्टीन आपके लिए खास हो सकता है। फोर्टी वन और फोर्टीन फोर्टी वन ये मिरर नंबर्स हैं, इनको आप गूगल करिएगा, इनमें आपके लिए कोई मैसेज होगा। यहाँ पर एक मैसेज है इसके अंदर, your intentions are manifesting quickly, make sure you are focusing on what you actually want. देखिए आप लोग जो हमारे व्यूअर्स हैं, इनकी मैनिफेस्टेशन पावर बहुत हाई है। अगर आप अपनी लाइफ में अगर सिर्फ प्रॉब्लम्स पर फोकस कर रहे हैं ना, तो आप प्रॉब्लम्स को ही अट्रैक्ट करेंगे। अगर आप हेल्दी चीज़ों पर हेल्दी थिंकिंग रख रहे हैं तो आप वो अट्रैक्ट करेंगे। अगर आप अपने पार्टनर के साथ अपनी फैमिली लाइफ देख रहे हैं, हैप्पी लाइफ देख रहे हैं, आप उसको अट्रैक्ट करेंगे। तो ये बहुत ध्यान रखिएगा कि आप लोग जो सोच रहे हैं दिन रात चौबीस घंटे, वो आप अट्रैक्ट कर रहे हैं। अब ये आप लोग देखिएगा कि आप लोग क्या सोच रहे हैं। नंबर फोर आपके लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। तो ये हैं आपके लिए मैसेजेस। उम्मीद करती हूँ कि रीडिंग आपको पसंद आई हो, आपसे रेजोनेट की हो। डियर रीडिंग पसंद आए तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। Thank you. आप सब लोग मेरे साथ जुड़ते हैं, रीडिंग देखते हैं, मुझे अप्रिशिएट करते हैं, आपके मैसेजेस मुझे मोटिवेट करते हैं। Thank you so much आप सभी को। और जो डेली कमेंट कर रहे हैं, मैं आप सबके लिए बहुत आभारी हूँ। I love you all. मैं आप सबके कमेंट्स पढ़ती हूँ और आप सब लोग मेरे दिल में हैं। Thank you so much.